दोस्तो नदियों को हमारे जीवन का लाइफ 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 कि वाष्टे में आने वॉली हर चीज को यह मिटा देती है हर साल आने वाले बांद के कारण को जानवा माल के भारी नुक्सान होता है जिसके आधि को चीन में दूःग की नदी भी कहा जाता है नमबर टू, कांगो रिवर अफिरका, कांगो नदी को अफिरका में अंधकार का हिर्दे भी कहा जाता है यह नील नदी के बाद अफिरका की सबसे बड़ी नदी है और उतनी ज्यादा खौफनाक भी, कांगो नदी को सबसे गरी नदी माना जाता है इसकी संपुल लंबाई दो है 900 मिल है नदी के पास 75 मिल लंबी घाटी है जिसे गेट आप नरग भी का जाता है नमबर त्री निल रिवर अफिरका निल नदी दुनिया के सबसे लंबी नदी है जिसकी लंबाई 6,650 किलो मीटर है लेकिन इस नदी के पीछे छिपे खत्रे को अक्सर हम नजर अंदाज कर देते हैं इस नदी में दुनिया के सबसे खतरनाक जीव निवास करते हैं जिसमें ज जारीले सांप खतरनाक मकडिया सामील है साथ ही इस नदी में विसलगाई मंगरमच हो जारीले मंगरमच भी पाये जाते हैं जो कि बहुत ज्यादा जान लेवा हो सकते हैं नमबर फोर अमेजर नदी यह दाचीड अमेरिगया के दूसरी सबसे बड़ी नदी है जो कि 6400 किलो जाने में सच्छम है इस नदी में खून की 85 मचलिया भी पाई जाती है नमबर फाइब सीताराम नदी इंडोनेसिया इसे दुनिया के सबसे दुसित नदियों में एक गिना जाता है दूर से देखने पर आपको लगेगा जैसे आप कोई कूड़े का धेर देख रहे हो लेकि इस यह सरकार ने हाली में इसकी सफाई के लिए अभियान तो सुरू किया है लेकिन इसके कोई अच्छे परिडाम जमीनी इस्तर पर नजर नहीं आ रहे हैं नमबर सीक्सरी यो तीन तो रिवर इस्पेन में बहाने वाली इस नदी को खूनी लाल नदी भी कहा जाता है कि हो क चांदी ताबायों कई तरह के धातू खदानों से होकर गुजरती है इसलिए इस नदी में धातू की मात्रा काफी ज्यादा पाई जाती है जिसकी वजह से इसका पानी पीने से जान भी जा सकती है नमबर सेवां रेड रीफर अमेरिका अमेरिका के दच्छी भाग में बहान किसका भावर है जो कि इस नदी के तक्रिवन हर इसे में देखनों के मिलता है जिसकी चपेट मगर कोई इंसान आ जाए तो उसका बच पाना बहुत मुश्किल हो जाता है इस नदी के आस पास बहुत सारे दलदली छेतर पाए जाते हैं तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमे आसे वीडियो लाता रहता हूं